श्री गनेशाय नमाहा, नमस्कार दोस्तों, ये राशी फल चंद्र राशी पर आधारित है, चंद्रमा मन का कारक है, हमारे मन पर जो भी उतार चड़ाव आते है, वो चंद्रमा की स्तिधी लेकर आती है, इस वजे से चंद्रमा की पोजिशन हमारे रोज की जीवन को बहुत प्रभावित करती है, और इसके अकॉरडिंग हमारा दिन अच्छाया बुरा जाता है, तो आईए जानते हैं, इस दिन चंद्रमा आपके लिए किस तरह के परिणाम ला रहे हैं, इस दिन चंद्रमा आपकी कुणली में, अश्टम भाव में गोचर करेंगे, ये दिन आपके जिनकी आप कई दिनों से वेट कर रहे थे, वो आपका पैसा जो कही पर फसा था, वो इस दिन आपको मिल सकता है, इस समय में आपको विदेश आत्रा से लाब होगा, अगर आप विदेश जाकर सेटल होना चाहते हैं, तो इस दिन शुरुवात कर सकते हैं, जो लोग आईस क का ख्याल आपको जरूर रखना है, बिमारिया आपको घेर सकती है, वात रोग, रक्त, विकार, आधी में कश्ट मिलने की संभावना रहेगी, इस समय में आपके शरीर में एनरजी की कमी भी रह सकती है, अश्टम भाव में चंद्रमा की स्थिती पारिवारी कलकलेश बढ़ संभावना है, यात्राओं में चोट लगनी की भी संभावना है, दोस्तो इस समय में यात्राइ करते समय साओधानी बरतना बेहत जरूरी होगा, अगर जरूरत ना हो तो ऐसे समय में व्यर्थ की यात्राइ नहीं करनी चाहिए, और अगर यात्राइ करनी ही है तो जरूरत की सारी चीजे साथ लेकर जाए इस समय में विद्यार्थियों का पढ़ाई में मन नहीं लगेगा विद्यार्थियों के लिए उपाय करना इस समय में जरूरी है क्यूंकि इस दिन अगर कोई exam या competition आती है तो मेहनत ज्यादा करनी होगी तब जाकर आपको फलकी प्राप्ति हो सक अगर आप house wife है तो इस दिन आपके उपर काम का प्रेशर ज्यादा रह सकता है स्वभाव में चिर्चिडाहट नजर आएगी आपको भी क्रोध से बचना होगा संतान या फिर आपके दामपतिसुक में कुछ परेशानिया भी इस समय में आ सकती है जिसकी वज़े से आप इस समय में मानसिक चिंताओं में घिरे रह सकते हो इस समय में अपनी चीजों का खास ख्याल आपको रखना होगा इस समय में कीमती चीजे गुम हो सकती है चीजों की चोरी होने की संभावना भी है इस समय में अगर कोई कागजी का रवाया करनी है तो वहापर भी आपको सतर्ता बरतनी जरूरी होगी कोई भी काम बिना देखे बिना परखे ना करें दोस्तो इस दिन आपके स्वभाव में काफी उतार चड़ाव देखने को मिलेगा आप इस दिन निगेटिविटी से घिरे रह सकते हो किसी भी काम में आपका पूरा मन नहीं लगेगा इसलिए उपाय दोस्तो अगर इस दिन आप घर से किसी काम के लिए निकलते हो तो चार हरी इलाइची अपने जेब में ले लिजे इससे आपको फायदा होगा अगर आप इस दिन हरी मुंग की दाल इलाइची या हरे कपड़े का दान करते हो तो भी आपके लिए अच्छा रहेगा नकारत् में सफलता मिलेगी और मन शांत रहेगा इस दिन मंदिर में भगवान का दर्शन करने जरूर जाए और मंदिर के मुख्य गुलक में एक रुपए का सिक्काद जरूर डाले दोस्तो ये राशी फल चंद्र राशी पर आधरित है लेकिन कभी-कभी हमारी परसनल कुंडली में ब आगे बढ़ने के लिए कुछ जरूरी बात एं वीडियो में आगे बताई गई है तो वीडियो आगे जरूर देखें तो कम मेहनत में ही अधिक सफलता प्राप्त होती है परन्तु कई बार ऐसा देखा गया है कि व्यक्ति के जीवन में कई ऐसी घटनाए घटित होती है जिसकी वज़े से उसको बहुत सारी परिशानियों का सामना करना पड़ता है और इस स्थिती में व्यक्ति को बिलकुल भी समझ नहीं आता कि ऐसा क्यों हो रहा है दरसल आपके घर में ही कुछ ऐसी चीजे होती है जो हमारे भाग्य को प्रभावित करती है हमारे जीवन को प्रभावित करती है और उन चीजों के आसपास होते हुए भी हमें वो चीजे नजर नहीं आती वह चीजे हमारे चारों से हमें नुकसान उठाना पड़ता है जिसकी वज़े से हमें भारी नुकसान उठाना पड़ता है हम पूरी तरे से कंगाल हो सकते हैं दोस्तों काफी लोगों को इस तरह की आदत होती हैं कहीं से भी बाहर से आते हैं कहीं भी जूते चपल फेक देते हैं कहीं पर भी उतार दे कुछ कुछ लोग तो घर के एंट्री के में डोर के सामने ही जूतेया चपल डायरेक्ली उतार देते हैं दोस्तो ध्यान रखे, जूते चपल हमेशा साप सूतरे रखे और उनको उनकी जगे पर रखे। उनके लिए एक स्थान बनाए, उस स्थान पर रखे, अगर वो चीजे देखने में अच्छी लग रही है, तो फिर उनसे निगेटिव एनर्जी उत्पन होने की संभावना बिल दोस्तों एक और बात है जिस पर आपको ध्यान देना बहुत जरूरी होता है हमारे घर के चट के उपर जिन चीजों का हमें काम नहीं होता है उन्हें हम घर के चट के उपर रख देते हैं ऐसा करते करते देखेंगे तो घर के चट के उपर कबार जमा दिखता है जी हाँ जो च चीजे हमें कही ना कही हमारे जीवन में पीछे रखेगी, इस वज़े से घर के चछत को पूरी तरे से साप रखें, पूरी तरे से साप सुत्रा रखें, क्लीन रखें, साथी दोस्तों हम हमेशा देखते हैं, घर के उपर जाने के लिए जो सीडिया है, उन सीडियों के नीचे जो जगा होती है वहाँ पर सामान हमेशा रख दिया जाता है वो जगाई ऐसी है कि सामान को खीची लेती है वहाँ पर आपको कुछ ना कुछ सामान मिलेगा ही अगर हम सीडियों के नीचे सामान रखते है तो हमारी उन्नती होना बहुत ही मुश्किल है जी हाँ सीडियों के नीचे कूडा कच्रा कबार अगर हम जमा करके रखते हैं कोई भी सामान रख देते हैं तो उस वज़े से मालक्ष्मी हम पर प्रसंद नहीं होती मालक्ष्मी हमारे घर में आने की संभावना बहुत ज्यादा कम हो जाती है तो दोस्तों इन चीजों पर ध्यान रखे हमारे घर की सीडिया होती है उनकी नीचे की जगा हमेशा साप सुत्री रखे क्लीन रखे साथी दोस्तों अगर आपके घर में ऐसी कोई चीज मोजूद है जिसका आपको काम नहीं है जैसे टूटे फूटे बरतन, आईना, तस्वीरे, इलेक्ट्रोनिक सामान, सोफा, कुरसी, टेबल, पलंग, घड़ी, जाडू, गमला इत्या दी तो आप इन सामानों को अपने घर से तुरंथी बहार निकाल दीजिए वरना इससे आपको बहुत बड़ी परिशानी हो सकती है आपको ये चीजे कंगाल बना सकती है तो घर में ऐसी चीजों का मोजुद होना शुब नहीं माना गया है इससे धनकी देवी माता लक्षमी जी का प्रवेश घर में नहीं होता है इन चीजों से आपके घर में नकारात्मक उर्जा का संचार होता है और जिस वज़े से व्यक्ति को मानसिक समस्याओं का सामना भी करना पड़ता है व्यक्ति के मन में चीड़-चीड़ा हट होती है और चोटी-चोटी बातों पर गुस्सा आने लगता है आप जो भी कार्य करते हैं उसमें आपका मन नहीं लग पाता है इस व्यक्ति का जीवन घर में मोजूद इन चीजों की वज़े से अंदकार में डूबने लगता है इसलिए आपको घर में बिना काम की चीज़े कूड़ा कचिरा नहीं रखना है दोस्तों एक और खास बात है हमारे घर में मकडी का अगर जाला है तो वो बिल्कुल भी शुब नहीं है जी हाँ वो अशुब माना जाता है घर में मकडी का जाला होना अशुब है इससे आपके अच्छे दिन भी बूरे दिनों में बदल सकते है क्योंकि मकडी अपना जाल को फसाने के लिए बनाती है और अगर आपके घर में मकडी का जाला है तो इससे घर में नकारत्मक उर्जा का प्रभाव अधिक बनता है और वास्तु शास्त्र के अनुसार इससे सकारत्मक उर्जा का नाश होना शुरू हो जाता है दोस्तों मुख्य द्वार भी हमेशा सुत्रा रखे और सदा कर रखे तो बहुत अच्छा रहेगा इससे मानसीक रोग और घर की परिशानिया दूर हो जाएगी धन की कोई कमी नहीं रहेगी और इसके साथ साथ आएके नए स्तोत भी खुलने लगेंगे इसे के साथ और कुछ चीजे है जैसे टूटी-फूटी जो भगवान की मुर्तिया होती है वो हमारे घर में नहीं रखनी चाहिए साथ ही जो भगवान के पुराने फोटो है जो जमा करके रखे हुए होते है तो दोस्तो वो चीजे नहीं रखनी चाहिए जो भगवान के फोटो या भगवान की मुर्तिया जो घर के मंदिर में है बस व से हटा देना ही आपके लिए अच्छा रहेगा साथी दोस्तों कुछ तस्वीरे हैं जैसे डूपते नाव की तस्वीर या फिर जगड़े की तस्वीर या फिर कुछ ऐसी तस्वीरे होती है जो देखते ही हमें समझ में आ जाता है कि ये तस्वीर निगेटीविटी दर्शा र तो इन चीजों को ध्यान में आपको रखना होगा तो दोस्तों कुछ ऐसे चोटे मोठे बदलाव करके हम हमारे जीवन में खुशिया ला सकते हैं धन ला सकते हैं मा लक्षमी जी का प्रवेश हमारे घर में हो सकता है तो इन चीजों को जरूर आजमाए इस तरह के बदलाव आ आप आपके घर में जरूर करें धन्यवाद